Hello everyone, welcome to Seek Study Smartly. मैं हूं baljindersingh, एक बार फिर से आप लोगों का मेरे youtube channel के ऊपर स्वागत करता हूं। डियर फ्रेंड्स, आपको पता ही है मैं आपके लिए जो भी ugc net के 2021 के जो एग्जाम हो रहे हैं अभी नवंबर वाले, वो सारे के सारे एनालाइज कर रहा हूं, फुल प्रेडिक्शन कर रहा हूं उनकी कि कौन से टॉपिक आपके आ सकते हैं। पर आज की वीडियो के अंदर बताऊंगा NTA वाले ये क्या कर रहे हैं, भाई NTA वाले ये क्या कर रहे हैं। तो प्रेडिक्टिंग टॉपिक है जो आपके, वो तो डिस्कस करेंगे बाद में। पहले आज का जो फुल एनालाइज होने वाला है, paper 1 किस तरीके का आपका आया था, आज जो आपका एग्जाम था वो इको का एग्जाम था, इकोनॉमिक्स का एग्जाम था। 24 नवंबर की जो शिफ्ट नंबर 1 रही थी आज की, वो एग्जाम किस तरीके का था, क्या क्या उन लोगों ने क्या किया था, डाला हुआ था एग्जाम के अंदर, और किस तरीके का पूरा एग्जाम था, paper 1 जो आपका किस तरीके का था। ठीक है, बहुत सारे बच्चों से मैंने पूछा है, 7 से 8 बच्चों के साथ मैंने बात की है, उसके बाद ही मैंने पूरे का पूरा जो ये पेपर है इसके अंदर जो भी चीजें आई हैं वो मैंने डाल रखी हैं। तो स्टार्ट करते हैं, ज्यादा देर ना करते हुए। जो बच्चे पहली बार मेरे youtube channel से जुड़े हैं, जल्दी से जल्दी youtube channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आपका भी फायदा हो सके कि कैसा एग्जाम चल रहा है और आप किस तरीके से प्रिपरेशन कर पाओगे। और दूसरी बात मैं बच्चों को ये बोलना चाहता हूं, जिनका कल एग्जाम है भाई, वो कहीं से भी किसी भी प्रकार की कोई भी वीडियो मत देखें। मैंने भी 2 दिन पहले ही वीडियो बनाना बंद कर दिया है, क्योंकि यार नई चीजें देखोगे थोड़ा दिमाग घूमेगा। हाँ, आप अपने क्या कर सकते हो, अभी जितनी भी पीडीएफ आपने कभी कोर्स लिया हो, कहीं से लिया हो, वो सारी की सारी पीडीएफ पढ़ सकते हो, या अपने खुद के जो आपने हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं वो सारे कर सकते हो। नहीं तो NTA वाले ये क्या कर रहे हैं पता आपको अभी लगने वाला है कि NTA वाले क्या कर रहे हैं, किस तरीके का एग्जाम दे रहे हैं। क्योंकि अभी आपको पता है कि कल जो आपके एग्जाम है वो कॉमर्स वालों के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। 2 शिफ्ट कल कॉमर्स की आपको पता है। और डियर फ्रेंड्स, सभी कॉमर्स वालों को बेस्ट ऑफ लक है, जितने भी अपने बच्चे हैं उनको भी बेस्ट ऑफ लक है। पर डियर फ्रेंड्स, आप लोगों ने डरना नहीं है, पूरी हिम्मत से काम लेना है। लेकिन जो आज का जो एग्जाम रहा है उसका मैं आपको पूरे का पूरा पैटर्न बता देता हूं। पूरे का पूरा जो पैटर्न है वो आज का एग्जाम का चेंज रहा है, तो देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, चाहे आप टीचिंग लगा लो या हायर एजुकेशन लगा लो, उसके अंदर स्वयं का क्वेश्चन पूछा गया था, ओनली स्वयं का। ठीक है, मैंने प्रभा साथ में लगा रखा है कि भाई स्वयं प्रभा वालों का क्वेश्चन एक आध आता है और लगातार ये क्वेश्चन आ रहे हैं स्टार्टिंग से, तो भाई एक क्वेश्चन इनका बनता है, क्या पता कल बने या ना बने। ठीक है, इसकी प्रेडिक्शन मैं नहीं करने वाला कि भाई कल क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि भाई पूरे का पूरा जो आज का पैटर्न था, पीछे वाले जितने भी एग्जाम हुए हैं आपके, उनके मुकाबले पूरा अलग तरीके का था, थोड़ा चेंज था, ठीक है। स्वयं प्रभा आपका आया हुआ था, स्वयं का एक क्वेश्चन था। उसके बाद बात करते हैं आईसीटी की, अगर बात करते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका कंपेलर का था और दूसरा क्वेश्चन आपका नेटवर्किंग से पूछा हुआ था कि कंप्यूटर नेटवर्किंग का जो सिस्टम होता है उसके अंदर कोई क्वेश्चन पूछ रखा था। बच्चे ने पूरा अच्छे से बताया नहीं है, फिर भी मैंने आपको अंदाजा बताया कि यहां से क्वेश्चन पूछा था। मैथमेटिकल रीजनिंग के अंदर आपका टाइम एंड डिस्टेंस वाला क्वेश्चन एक आया हुआ था, ठीक है, टाइम एंड डिस्टेंस का एक क्वेश्चन आया हुआ था यहाँ पर। उसके बाद नंबर सीरीज का क्वेश्चन आया हुआ था। भाई जिसने तो नंबर सीरीज कर रखी है, अभी तो बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमारा जो paper 1 था पूरा क्या था, हार्ड लेवल का दे रखा था, ठीक है। अब देखो जिसने नंबर सीरीज अच्छे से समझा है, जिसने कभी किया ही नहीं उसके लिए तो हार्ड हो सकता है, ठीक है। जिसने अच्छे से किया है क्या पता उसका निकल भी गया हो। बाकी जो बच्चे, हर बच्चा यही बोल रहा है कि सर जो आ, हमारा आज का एग्जाम था ना paper 1, वो थोड़ा टफ था, थोड़ा हार्ड था। उसके बाद शिक्षा पॉलिसी के ऊपर, शिक्षा प्रणाली के ऊपर एक क्वेश्चन था आपका, और उसके बाद इफेक्टिव टीचिंग के ऊपर आपका एक क्वेश्चन देखने को मिला था। और डियर फ्रेंड्स बच्चे बोल रहे थे कि सर जो रिसर्च है ना पूरे का पूरा रिसर्च एप्टीट्यूड है या टीचिंग एप्टीट्यूड है, ठीक है, यहां से सर जी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला। या तो क्वेश्चन उन्होंने इस तरीके के बनाए थे कि वो रिसर्च एंड टीचिंग एप्टीट्यूड के लग नहीं रहे थे, या जो आपका इफेक्टिव जो टीचिंग है यहां से भी क्वेश्चन है पूरा घुमा करके पूछा हुआ था। मतलब पूरे का पूरा जो पेपर था आपका कंसेप्चुअल था, ठीक है ना। जो आपका पूरे का पूरा पेपर था वो क्या था आपका पूरे का पूरा कंसेप्चुअल पेपर था आज का जो पेपर था, ठीक है, पूरे का पूरा कंसेप्ट के बेस्ड के ऊपर था। जिसने अच्छे से कंसेप्ट को क्या कर रखा है अपने दिमाग में बिठाया, अच्छे से किया, उसका तो पेपर है जो paper 1 उसको तो थोड़ा इजी लगा होगा। बाकी जो सब बच्चे हैं, इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जिनके मेरे जो क्लास के अंदर थे मॉक भी उनके अच्छे जा रहे थे, सब कुछ अच्छे जा रहे थे, वो भी बोल रहे थे कि सर थोड़ा सा पेपर ना पहले के जो आप बता रहे हो उसके मुकाबले में थोड़ा सा पेपर जो आपका टफ था। उसके बाद जो अगर बात करें किसकी, बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन की बात करते हैं, यहां से भी एक हाई क्वेश्चन पूछा हुआ था। यहां पर क्रोनोलॉजिकल लगाना था, पता नहीं स्टेप बाय स्टेप लगाना था, बच्चे ने ऐसा बताया है कि यहां पर जो सिस्टम था इसका पूरा मतलब समझ नहीं आ रहा था हमें। और एक क्वेश्चन आपका जो रिसर्च का था क्रॉस सेक्शनल स्टडी डिजाइन से पूछा हुआ था, एक क्वेश्चन यहां से और पूछा हुआ था, कहां से, जो आपका रिसर्च है वहां से पूछा हुआ था, कौन सा क्रॉस स्टडी जो आपका क्रॉस सेक्शनल स्टडी डिजाइन है ना उसके ऊपर एक क्वेश्चन यहां से पूछा हुआ था।
उसके बाद कोठारी कमीशन का एक क्वेश्चन था कि सबसे पहले एक ये पूछा था कि सबसे पहले कौन सा कमीशन आया हुआ था, और एक था जो आपका कोठारी कमीशन है इससे रिलेटेड था। देखो मैंने पीछे जो हायर एजुकेशन की जो क्लास करवाई है ना, उसके अंदर मैंने सब कुछ बताया था कि भाई कौन सा कमीशन आया था पहले, ठीक है, किस तरीके से। अभी भी वो आपकी ना स्पीडी मैराथन है, उसको देख लेना, ठीक है ना। स्पीडी मैराथन है, उसके अंदर 56 क्वेश्चन है, मतलब 50 प्लस क्वेश्चन है आपके। वो क्वेश्चन एक बार देख लेना, मतलब ज्यादा कुछ नहीं देखना आप लोगों ने, ठीक है ना, ज्यादा अपने दिमाग पे नहीं देखना। अगर क्वेश्चन देख लो समझ आता नहीं तो छोड़ दो भाई, अब वो टाइम नहीं है। अब आप अपने जो नोट्स हैं उनको एक बार रिवाइज कर लो कि क्या आप लोगों ने पढ़ा है पूरे जो सेशन के अंदर है, किस तरीके से पढ़ा है, और वहीं से आपके क्वेश्चन अगर आपको बनते हैं तो ठीक है, नहीं तो वही ठन ठन गोपाल वाली बात है अब की बार तो, क्योंकि जो जिस तरीके का जो ये दिखा रहे हैं कि इस तरीके का एग्जाम आ रहा है अब की बार। सेबी की फुल फॉर्म कुछ बच्चे बोल रहे थे कि SEBI security exchange board of India की जो पेपर टू में पूछी थी, पता नहीं paper 1 में पूछी थी, ये बच्चे ने नहीं बताया कि सर सेबी की फुल फॉर्म पूछ रखी थी। और जो आरसी था आपका बहुत ही वेरी वेरी हाई था, और जो आपके पूरे के पूरे क्वेश्चन थे इसके अंदर इनडायरेक्टली बोल रहे हैं बच्चे की सर पूछे गए थे, आरसी नहीं बन रहा था हमारे से, ऐसा बोला है बच्चों ने, ठीक है। ये बच्चों के व्यूज हैं, मैं तो कौन सा एग्जाम देने गया था, ये पूरा का पूरा मैंने मतलब 5 से 7 बच्चे ऐसे थे जो इकोनॉमिक्स के बच्चे थे और रूरल डेवलपमेंट वाले बच्चे हैं, जो भी इनका एग्जाम था जो भी था, 8 बच्चों से मैंने टोटल बात की है, उन्होंने जो फीडबैक दिए हैं भाई यही फीडबैक सब लोगों ने दिए हैं। एक दो बच्चे बोल रहे थे कि सर हमारे लिए जो पेपर था वो नॉर्मल था, हमारा आरसी भी बन रहा था, हमारे मतलब 3 क्वेश्चन आरसी के भी ठीक हो जाएंगे, ऐसा उन्होंने बोला है। तो डियर फ्रेंड्स उसके बाद आगे बात करते हैं जो एसडीजी जो आपकी रैंकिंग थी इसके बारे में पूछा हुआ था, नीति आयोग की जो आपकी क्या है रिपोर्ट है, मतलब उसके बारे में पूछा हुआ था। सोलर एनर्जी के बारे में पूछा था। देखो जो भी मैं पीछे प्रेडिक्शन कर रहा हूं उसके अंदर मैंने बताया था कि आपका ये आ सकता है, ठीक है, आपका ये आ सकता है। सोलर एनर्जी का भी मैंने बोला था, टाइम एंड डिस्टेंस वाला भी मैंने बोला था, और आईसीटी की तो भाई मैंने बोला है कि 8 घंटों की क्लास है भाई, 8 घंटों की क्लास देख लो, उसके अंदर सब कुछ कवर है। आईसीटी की 8 घंटों की क्लास है, नंबर है मेरा eight two nine five one zero three five nine five. WhatsApp कर सकते हो, टेलीग्राम कर सकते हो, मैं आपको सारे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा जो हमारे मतलब करंटली एग्जाम के अंदर चल रहे हैं, पूरा एनालाइज करके जो मैंने देखा है, टाइप ऑफ रिसर्च या बैरियर्स ऑफ रिसर्च की बात करते हैं, सारे के सारे मैं आपको दे दूंगा।
आरसी भी कैसे सॉल्व करना है, इसी तरीके से दो वीडियो मैंने बना रखी है। मेरा चैनल का नाम ये देखो नीचे शो हो रहा होगा आपको, seekstudysmartly3s के नाम से अपना जो चैनल नेम है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर विजिट करके मतलब पूरे का पूरा जो देख सकते हो, ये अपने चैनल का नाम है seekstudysmartly3s के नाम से, और ये मेरा नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको कुछ ना कुछ तो ऐसा दूंगा जिससे आपका एग्जाम है थोड़ा इफेक्टिव तरीके से जाने वाला है। उसके बाद ये हो गया, वाटर पोल्यूटेंट्स की बात करते हैं कि ग्राउंड वाटर का जो पोल्यूटेंट है वो किस तरीके का था। एक तो ये क्वेश्चन था, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारी मतलब यूनिवर्सिटी दे रखी थी, उनसे पूछ रखा था सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपकी इनमें से कौन सी है कौन सी नहीं है। आयुष्मान भारत के ऊपर पूछा हुआ था, ठीक है, एक क्वेश्चन इसका लगा लो, ठीक है, और ये एक क्वेश्चन इसका लगा लो, वाटर पोल्यूटेंट का भी इस तरीके का क्वेश्चन आ रखा था। अगर पूरा देखा जाए तो टीचिंग एप्टीट्यूड के एक बच्चे ने बताया कि टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर white head, black and red head वाले पूछे हुए थे भी किस किस बच्चे को दिया जाता है, किस तरीके से होता है। तो टीचिंग वाला पूरे का पूरा जो सिस्टम है ये आपका इवेल्युएशन से ही है, पर ये मतलब जो टॉपिक है आपका थोड़ा सा मतलब उठाया गया है अलग से। उसके बाद ये टॉपिक पहली बार उठाया है, अब की जो एग्जाम आ रहे हैं इसमें पहली बार उठाया कि व्हाइट हेड क्या है, ब्लैक हेड क्या है, जो रेड हेड है क्या है, किस तरीके से बच्चों को दिया जाता है, उसके ऊपर क्वेश्चन बनाया था। नॉर्मल क्वेश्चन नहीं थे भी आज के जो भी पूछे गए हैं, टीचिंग के भी नॉर्मल क्वेश्चन नहीं थे, ना ही रिसर्च के नॉर्मल क्वेश्चन थे। जो पूरे का पूरा सिस्टम है आपका इसके अंदर नहीं पूछा गया था, अलग तरीके से पूरे का पूरा जो सिस्टम है आपका पूछा गया था इसके अंदर। अगर बात करें किसकी, मैथ भी थोड़ा हार्ड लेवल का था बच्चे, इसके अंदर जो प्रॉफिट एंड लॉस वाले क्वेश्चन थे ना वो आपके क्या थे, थोड़े से हाई लेवल के डाल रखे थे। उनको पता है कि जो इकोनॉमिक्स आ चुकी है उसके बाद कॉमर्स भी आएगी आपकी कल को, तो ये बच्चे थोड़े हाई लेवल के होते हैं, अकाउंटिंग का पता होता है इनको, सारी कॉमर्स के बारे में जानते हैं, तो इस वजह से मे बी वो क्या कर रहे हैं अब की बार थोड़ा सा जो आपका लेवल है ना वो टफ कर रहे हैं बच्चे, ठीक है। तो मतलब इतना घबराने की बात नहीं है कि टफ कर रहे हैं, क्या पता बहुत सारे बच्चे ऐसा भी होते हैं जो पढ़कर नहीं जाते, तो उनको तो टफ लगना ही लगना है ना। पर उसके बाद अगर पूछा जाए तो फैलेसी की बात करते हैं, यहाँ पर फैलेसी दी थी आपकी बट विदाउट एनी एग्जाम्पल, कुछ पता नहीं लग रहा था बच्चों को कि कौन सी फैलेसी है, किस तरीके की है। एग्जाम्पल के बिना जो फैलेसी आपको दे रखी थी और उनसे पूछा हुआ था कि कौन से राइटर ने दी थी, किस तरीके से दी थी। इंडियन लॉजिक भी थोड़ा सा हाई पूछ रखा था, ठीक है, जो पीछे का ट्रेंड आ रहा है वो ट्रेंड बिल्कुल नहीं था, इसके अंदर थोड़ा सा एडवांस लेवल का पूछा हुआ था, मतलब स्टेटमेंट पूछ रखी थी, उसके अंदर जो आपका प्रोपोजिशन वगैरह होती है उसके अंदर फर्स्ट क्या होता है, सेकंड क्या होता है, इस तरीके का कुछ क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए आगे तो यहाँ पर क्लासिकल स्केयर ऑफ ऑपोजिशन के बारे में बात करते हैं ना, इसका एक क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है, वो भी थोड़ा टफ था। मतलब ऑलमोस्ट अगर देखा जाए ना, ऑलमोस्ट आज का जो आपका बच्चे एग्जाम था पहले के एग्जाम से थोड़ा सा हाई था, पहले के एग्जाम के कंपैरिजन में थोड़ा सा हाई था, पर इतना भी हाई नहीं था कि आप लोग अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। आपके ही सिलेबस से था, लेकिन इतना मतलब पहले के साथ जो ट्रेंड मैच कर रहा था आपका, वो ट्रेंड अब बदल दिया है। कल को इसी ट्रेंड का पेपर आपका आ सकता है जो आज मैं बता रहा हूं। डब्ल्यू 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 क्या है, ठीक है, मतलब आपका जो वर्ल्ड वाइड वेब की बात करते हैं, इसके अंदर किस तरीके का सिस्टम होता है, किस चीज के लिए यूज किया जाता है, ये पूछा हुआ था, घुमा करके पूछा हुआ था, डायरेक्टली क्वेश्चन कोई नहीं था आज। मतलब कंसेप्चुअल बेस्ड जो क्वेश्चन थे आपके पूरे के पूरे पूछे थे। उसके बाद operating and utility software matching के बारे में पूछा हुआ था यहाँ पर, ठीक है ना, मैचिंग के बारे में पूछा हुआ था कि मैचिंग किस तरीके से हो सकती है, इसकी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ये तो मैंने 20 बार करवा रखा है, ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर किसी बच्चे ने पढ़ रखा है ना, आईसीटी की मेरी 8 घंटों की मैराथन पढ़ रखी है, उसके लिए कुछ भी औखा नहीं था ये वाला, ना ये डब्ल्यू डब्ल्यू वाला, पूरा डिटेल में मैंने पढ़ा रखा है बच्चों को। एग्रीकल्चर के जो पोल्यूटेंट हैं, एग्रीकल्चर से किस तरीके का पोल्यूटेंट होता है, उससे क्वेश्चन पूछा था, ठीक है ना। एग्रीकल्चर से किस तरीके का जो पोल्यूटेंट्स होते हैं उससे क्वेश्चन पूछा हुआ था। नीति आयोग के बारे में पूछा था, जो आपके जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है ना, उनकी रिपोर्ट नीति आयोग की क्या क्या है, किस तरीके के उसके अंदर बताए हैं पूरे का पूरा, मतलब ये आपका पीपल डेवलपमेंट इन्वायरमेंट का एक तरीके का करंट अफेयर था, ठीक है, ये पूछा हुआ था। आफ्टर दैट जो जेंडर पैरिटी के बारे में पूछा हुआ था आपसे, जेंडर इक्वालिटी, ठीक है ना, जेंडर पैरिटी के बारे में आपका एक क्वेश्चन था, ठीक है, एक क्वेश्चन यहां से हो गया। पोस्ट इंडिपेंडेंट सबसे पहले, सबसे पहले कौन सा कमीशन आया था, कौन सा जो क्या था कमीशन आया हुआ था आपका, उसके बारे में यहां से पूछा हुआ था, कौन सा कमीशन आपका सबसे पहले आया था। डीआई भी हाई था बच्चों का भी, जो 2020 में आया हुआ है डीआई, ठीक है, यहाँ सॉरी 2020 में यहाँ 29 के अंदर जो भी आपका 19 के अंदर आया था बच्चे, यहाँ से डीआई का थोड़ा सा हट करके पूछा हुआ था, बोल रहे हैं कि मतलब थोड़े क्वेश्चन घुमा के पूछे थे, डीआई वैसा ही दिखने को था। उसके बाद मूड एंड फिगर, एक एक जो क्वेश्चन था इकल्ला किससे आया था, फिगर से आया हुआ था। ये पूरे का पूरा आज का एनालाइज था बच्चे, आज का एग्जाम कैसा हुआ है। देखो भाई, अब जो पहले वाले एग्जाम थे, जो पहले वाले आपके टोटल एग्जाम हुए हैं, अगर उनके साथ इनको मैच किया जाए तो थोड़ा सा आपका जो ट्रेंड है ना वो हाई तरफ जा रहा है। मतलब आपका जो पूरे का पूरा पेपर है ना वो थोड़ा सा हाई लेवल की ओर जा रहा है। उनको पता है कि आगे जो कॉमर्स वाले आने वाले हैं, कॉमर्स वालों के साथ मतलब मैं डरा नहीं रहा, आप अपनी प्रिपरेशन पे फोकस रहें। जिसने अच्छे से पढ़ा है भाई वो तो कर ही आएगा, ठीक है ना। मेरे बोलने से, मेरे कहने से या किसी भी टीचर के जो एनालाइज पेपर से हैं, क्या पता किसी से आ भी जाए क्वेश्चन, ना भी आ जाए। बस मतलब एक टीचर का तो यही होता है ना कि किसी भी बच्चे का जो एग्जाम है वो क्रैक हो जाए। उसी तरीके से बेस मान के चल रहा हूं कि भाई इस तरीके का जो आपका पूरा का पूरा ट्रेंड है ना वो आपका अब की बार चल रहा है, ठीक है। जो ट्रेंड है आपके सामने मैंने आपको बता दिया। आठ बच्चों का रिव्यू मैंने लिया है इसके अंदर, आठ स्टूडेंट का जो रिव्यू उसके अंदर लिया और पूरे का पूरा मैंने बताया कि किस तरीके का आपका पेपर आज आ रहा है, ठीक है, क्या पेपर के अंदर रहा है, पूरे का पूरा मैंने बता दिया। और भाई जो पीछे ट्रेंड चल रहा था ना, रिसर्च के टाइप्स पूछे जा रहे हैं, कम्युनिकेशन के टाइप पूछे जा रहे हैं, टीचिंग के लेवल पूछे जा रहे हैं, भाई उसकी चाहवान में मत रहना कि वही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे आगे वाले कल के एग्जाम में। ऐसा नहीं होने वाला। आज के एग्जाम के हिसाब से अगर देखा जाए, अगर वो मतलब तीन दिन पहले के जो एग्जाम हुए हैं आपके, छह पेपर पहले के हुए हैं, वहां सेम ट्रेंड रहा है, तो क्या पता जो आज का एग्जाम हुआ है, आज से जो छब्बीस के लास्ट तक का जो पेपर है वहां का ट्रेंड सेम रह जाए। तो भाई जो जो चीजें आज मैंने बताई हैं ये सारी आपकी प्रेडिक्टेड हैं, ये पूछी जा सकती हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आज जो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट का पूछ लिया, जेंडर पैरिटी के अंदर पूछ रखा है, क्या पता कल को वो पोस्ट इंडिपेंडेंट पूछा है आज, कल को वो बिफोर इंडिपेंडेंट पूछ ले, तो ये सारी चीजें हो सकती हैं। आज उसने ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में पूछा है, कल कंपाइलर के बारे का भी एक क्वेश्चन था बच्चे, कंपाइलर का भी एक क्वेश्चन पूछा हुआ था उन्होंने, ठीक है। एक बच्चे ने बताया था जो आपका रूरल वाला था ना, उसने बताया था जो कंपाइलर का एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, ठीक है ना, ये मैंने डाला ही है, ठीक है, कंपाइलर एंड नेटवर्किंग का एक क्वेश्चन पूछा हुआ था। तो भाई ओवरऑल जो आपका पेपर रहने वाला है, देखो यार मैंने तो आपकी हेल्प की है, बहुत सारे बच्चे हैं कि क्लास को देखते हैं लाइक नहीं करते, भाई लाइक शेयर जरूर कर दिया करो, किसी का तो फायदा होगा ना। वो बोलते हैं ना कर भला हो भला, ठीक है ना, तो आप अगर किसी का भला करोगे तो आपका भी भला होगा ना। तो अगर भगवान उस चीज को देखता कि आप किसकी खुशी खुशी देखते हो, अगर अपने फ्रेंड्स लोग के अंदर है ना, तो आप भी उनका थोड़ा भला कर दिया करो। आपने सिर्फ वीडियो शेयर करनी है, उन तक पहुंच जाएगा, क्या पता उनका कल को एग्जाम हो, तो इससे क्या होता है कि एक अच्छी हेल्प हो जाती है उस पर्सन की। तो कल के एग्जाम के लिए अगर मैं बताऊं तो भाई जो पहले की वीडियो थी वो सारी की सारी के अंदर जो भी चल रहा था ट्रेंड, प्लस वो और प्लस आज का जो ट्रेंड है ये, ठीक है, पूरे को मिलाकर के आपका पेपर आ सकता है, क्योंकि कल किसका पेपर है, कल से आप लोगों के कॉमर्स के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। तो कल से कॉमर्स के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। बहुत सारे बच्चे तो ये भी बोल रहे थे कि सर आज का जो पेपर था ना हम लोगों ने सेल्फ स्टडी से किया है, लेकिन आज का पेपर अगर हम लोग अपनी मतलब किसी इंस्टीट्यूट से भी लेकर करते ना तो मे बी थोड़ा सा पेपर आज का हमें लगा फील हुआ है कि टफ था अकॉर्डिंग टू पहले के पेपर, क्योंकि पहले के पेपर में तो सब कुछ इजी चल रहा था paper 1 का। कहीं ना कहीं जो आपका इको का पेपर जो था, इकोनॉमिक्स का जो आपका पेपर था, उसके अंदर बोल रहे हैं कि थोड़ा सा पेपर इजी था। यहां पर क्या चलता है कि जो जब आपका paper 1 है जो आपका थोड़ा टफ आ जाता है, तो paper 1 अगर हाई पे है तो पेपर 2 उनको थोड़ा सा भाई क्या करना पड़ता है, डाउन करना पड़ता है। इस तरीके का ट्रेंड चलता है आपका ugc net के अंदर। ऐसा नहीं है कि दोनों पेपर आपके टफ दे दिए जाएंगे, हो भी सकता है कई बार टफ भी आ सकते हैं, कई बार दोनों इजी आ सकते हैं। ये तो एग्जामिनर के ऊपर है कि वो किस तरीके से बच्चों को देखता है कि कौन से बच्चों का लेवल क्या है, किस तरीके से एग्जाम डालना है। तो भाई आज का जो फुल रिव्यू था मैंने 20 मिनट के अंदर आपको पूरे का पूरा बता दिया है। तो डियर फ्रेंड्स लाइक शेयर जरूर कर देना, अपने फ्रेंड्स से जरूर शेयर कर देना। कल कॉमर्स का एग्जाम है आपका, बहुत ही फायदा हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद। आप इन इन चीजों को करके जाना, ठीक है, इन चीजों को भी ध्यान में रखना और जो पहले का ट्रेंड चल रहा है उनको भी करके जाना। तो थैंक यू ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जो कि आपका इवनिंग का शिफ्ट किस तरीके का रहने वाला है। तो thank you all friends, take care, bye bye.